Hello friend, welcome to my YouTube channel. तो आज जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास करने वाले हैं gk जीएस के। सब दिन की तरह आज का जो क्लास जो होगा वो बहुत ही अलग तरीके से क्लास होगा। आप लोग जो है क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आप लोग को मालूम चलेगा कि आज क्लास जो है कैसा होने वाला है। और एक और बात, इससे पहले जितने भी क्लास हुए हैं gk जीएस के असम राइफल्स के एग्ज़ाम के लिए, उन सभी का जो है क्लास आप लोग जाकर देख लीजिए। सेवन पार्ट तक हम लोग कर चुके हैं, इससे पहले जितने भी क्लास हुए हैं सेवन पार्ट तक कर चुके हैं। आज जो है हम लोग इसका पार्ट एट करेंगे। बाकी सेवन जो पार्ट कराए हैं उसमें बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है आप लोग के लिए क्वेश्चन कराए हैं, तो वो लोग पार्ट जाकर देख लीजिएगा। आठ आज जो है हम लोग पार्ट एट करेंगे। ये क्लास आपको डेली जो है शाम पाँच बजे होती है। और एक और बात, आप लोग को इस क्लास का अगर पीडीएफ चाहिए जो कि हम डेली प्रोवाइड करा रहे हैं Telegram Group में, तो आप लोग Telegram Group में ज्वाइन हो जाइएगा, जिसका लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाकर ज्वाइन हो जाइए। और एक और बात, आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अपने दोस्तों में जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। जिन लोगों को ये क्लास इंपॉर्टेंट होगा वो लोग को शेयर कीजिए आप लोग, क्योंकि उन लोगों के लिए भी आसान हो सकता है असम राइफल्स के एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्लास जो है आज बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिल्कुल अलग तरीके से क्लास करने वाले हैं, बिल्कुल बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को। और अगर ये क्लास जो है आप लोग को अच्छा लगा तो हम डेली इसी तरह से आपको जो है क्लास लाएंगे। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं और शेयर करते रहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग क्लास में लाइव आइए। डेली शाम को जो है हम लोग पाँच बजे क्लास में जो है आते हैं आप लोग के लिए। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो है पहला नंबर क्वेश्चन है, देखिए किस तरह से आपको आज क्लास करवाने वाले हैं। पहला नंबर क्वेश्चन है, पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, गैट। गैट का मुख्यालय कहाँ स्थित है? गैट का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा गैट का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। गैट का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। सेकंड नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन में है, second number question, second number question, rugby football में प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पंद्रह। अगर मतलब टाइपिंग में और कोई मिस्टेक हो जाए तो उसके लिए जो है सॉरी, क्योंकि कहीं कहीं जो है टाइपिंग में जो है मिस्टेक हो जाता है, तो उसके लिए आप लोगों से सॉरी। तो सेकंड नंबर का क्या था, रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? पंद्रह। हम जो है आज किस तरह से क्लास करने वाले हैं, जैसे कि ये सेकंड नंबर हम लोग किए रग्बी फुटबॉल, तो रग्बी फुटबॉल के बारे में जितना होगा उन सभी से रिलेटेड हम डिटेल में बात करेंगे। देखिए हम लोग अभी देख लिए कि रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक टीमों में खिलाड़ियों की संख्या कितनी है, पंद्रह। अब बात करते हैं कि रग्बी फुटबॉल जो है किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो रग्बी फुटबॉल स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल है। यानी कि एक क्वेश्चन कराएंगे और उससे रिलेटेड जितने भी अगर क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी का जो है हम डिटेल में आप बात करेंगे, ऐसे ही कराएंगे, क्योंकि मान लीजिए एक क्वेश्चन कराएं और उससे रिलेटेड तीन चार क्वेश्चन बन जाएंगे। तो रग्बी फुटबॉल जो है स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल है। इससे पहले हम पढ़ें कि रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष, प्रत्येक टीम में पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आ गया कि रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल है। अब ये तो मालूम चल गया कि स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल है। अब आपको ये मालूम है कि स्कॉटलैंड की राजधानी क्या है? तो स्कॉटलैंड की राजधानी जो है एडिनबरा। एडिनबरा जो है स्कॉटलैंड की राजधानी है। स्कॉटलैंड की राजधानी क्या है? एडिनबरा। फिर उसके बाद स्कॉटलैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज, स्कॉटलैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश है। यानी कि वहाँ की भाषा जो है, जैसे कि हमारे देश में हिंदी भाषा बोली जाती है भारत देश में, लेकिन हर एक क्षेत्र में अलग-अलग भाषा बोली जाती है। बिहार हो गया, यूपी हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, अलग-अलग स्टेट में जाइएगा तो अलग-अलग आपको भाषा मिलेगा। उसी तरह स्कॉटलैंड में इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज जो है इंग्लिश है, लेकिन क्षेत्रीय भाषा कुछ और भी हो सकता है। स्कॉटलैंड की तरह जैसे बोला जाता हुआ और भाषा। तो आप लोगों को समझ में आ गया। अब ये मत बोलिएगा कहीं गूगल में दिया हुआ कि स्कॉटलैंड की भाषा कुछ और है, तो वैसा आपको कन्फ्यूजन दूर कर दिए। तो स्कॉटलैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वहाँ की इंग्लिश है। तो आपको देखिए, आपको बता दिए रग्बी फुटबॉल के बारे में। सबसे पहले आपको बता दिए कि एक टीम में कितनी खिलाड़ी होती है, पंद्रह होती है। रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? स्कॉ-, स्कॉटलैंड का। अब स्कॉटलैंड की राजधानी बता दिए एडिनबरा है। अब स्कॉटलैंड की जो लैंग्वेज है वो बता दिए आपको कि इंग्लिश है। यानी कि जो हमको उस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जितने भी पॉइंट होंगे उन सभी को जो है क्लियर करेंगे। इस तरह से हम क्लास को आज करने वाले हैं, कर रहे हैं। देखिए आप लोग को तीन, जैसे कि एक क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं, आगे भी इस तरह से आपको मिलेगा। थर्ड नंबर में है कि दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया की मुद्रा क्या होती है? तो दक्षिण कोरिया की मुद्रा जो होती है वॉन। दक्षिण कोरिया की मुद्रा क्या होती है? वॉन होती है, वॉन। दक्षिण कोरिया की मुद्रा वॉन होती है। अब इससे रिलेटेड देखिए क्या क्या पॉइंट क्लियर आप लोगों को करता हूं मैं। तो दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया की राजधानी क्या होती है? सियोल। दक्षिण कोरिया की मुद्रा हम लोग पढ़े वॉन होती है। फिर इससे रिलेटेड आया दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल, दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल होती है, ठीक।
अब आगे है, अब दक्षिण कोरिया तो पढ़ लिए, अब इसके उत्तर कोरिया के बारे में पढ़ लेते हैं, इससे रिलेटेड आ गया, इसी का देश अगल बगल ही देश है। तो उत्तर कोरिया की राजधानी क्या हो जाएगी? प्योंगयांग। उत्तर कोरिया की राजधानी प्योंगयांग। हम लोग दक्षिण कोरिया की राजधानी पढ़ लिए, दक्षिण कोरिया के मुद्रा पढ़ लिए। अब उत्तर कोरिया का मुद्रा क्या होता है, तो इसके बारे में आप लोग को बता दें कि दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया दोनों का मुद्रा जो है सेम होता है, यानी कि क्या होता है? वॉन। दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया का मुद्रा क्या होता है? वॉन होता है। दोनों का मुद्रा सेम होता है, लेकिन राजधानी अलग-अलग होती है। दक्षिण कोरिया की राजधानी जो होती है वो सियोल होती है और उत्तर कोरिया की राजधानी जो होती है वो प्योंगयांग होती है। समझ में आ गया आप लोग को? तीन चार पॉइंट क्लियर कर दिए, एक क्वेश्चन से दो तीन क्वेश्चन आप लोग का डेवलप हो गया। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में, फोर्थ नंबर क्वेश्चन में है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन में मलेशिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? मलेशिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बैडमिंटन जो है मलेशिया का राष्ट्रीय खेल है। अब मलेशिया के बारे में भी कुछ जान लेते हैं। मलेशिया का देश, मलेशिया की राजधानी क्या होती है? तो मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुरम, कुआलालंपुरम जो है मलेशिया की राजधानी है। मलेशिया देश की, मलेशिया देश की जो राष्ट्रीय खेल है, राष्ट्रीय खेल बैडमिंटन है। मलेशिया देश की राजधानी कुआलालंपुरम है। अब मलेशिया देश की जो मुद्रा है वो क्या होती है? रिंगिट। मलेशिया देश की मुद्रा क्या होती है? रिंगिट होती है। इसमें भी हम लोग का तीन पॉइंट क्लियर हो गया। सबसे पहला, मलेशिया देश की जो राष्ट्रीय खेल है वो होती है बैडमिंटन। मलेशिया देश की राजधानी क्या है? कुआलालंपुरम। मलेशिया देश की मुद्रा क्या है? रिंगिट। तीन चीज़ आपको क्लियर कर दिए, इतना अच्छे तरीके से आपको बता दिए, सभी बात आप लोगों को क्लियर हो गई। कमेंट कर कर आप लोग बताइए, अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम आपका प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। फोर नंबर हो गया। फाइव नंबर में चलते हैं। फाइव नंबर में क्या है कि राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति, अगर मान लीजिए कि कोई राष्ट्रपति का चुनाव हुआ, राष्ट्रपति ने चुनाव जीता तो उनको शपथ जो है कौन दिलवाता है? तो राष्ट्रपति के को शपथ जो है, राष्ट्रपति को, हमारे देश के राष्ट्रपति को भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वो राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। अब इससे रिलेटेड पढ़, पढ़ लेते हैं। राष्ट्रपति जो है हमारे देश के प्रथम नागरिक होते हैं। राष्ट्रपति जो है हमारे देश के क्या होते हैं? प्रथम नागरिक हमारे देश के राष्ट्रपति को ही कहा जाता है। एक पॉइंट हो गया। अगला पॉइंट है, जैसे कि मान लीजिए कि राष्ट्रपति को शपथ जो है मुख्य न्यायाधीश, भारत के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं। अगर वो क्या हुए, अनुपस्थित हैं, वो अब्सेंट हैं, तो तब तो राष्ट्रपति को शपथ जो है उनको दिलाना जरूरी है। तो अगर राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के शपथ जो है दिलाने में अगर मुख्य न्यायाधीश जो है अब्सेंट हो गए, वो नहीं है, ठीक, किसी काम में अगर उनका बिजी है, तो उनकी जगह पर उनके अनुपस्थिति में, भारत के मुख्य न्यायाधीश के अनुपस्थिति में राष्ट्रपति को शपथ जो है सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश जो है उपलब्ध होते हैं और वही जो है राष्ट्रपति को क्या करवाएंगे, शपथ दिलवाएंगे। अगर सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश भी नहीं है, कोई कोई वरिष्ठ वरिष्ठतम जो है न्यायाधीश उपलब्ध नहीं है, तो इससे भी कोई सर्वोच्च न्यायालय कोई और जो है न्यायाधीश होंगे वरिष्ठतम, उससे दिलवाएंगे, कोई जो है दिलवाएंगे इनको शपथ। तो समझ में आ गया आपको, तीन पॉइंट आप लोगों को क्लियर कर दिए इतना सारा। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं। फाइव नंबर हो गया, आप चलते हैं सिक्स नंबर में। सिक्स नंबर क्वेश्चन में क्या है, सिक्स नंबर क्वेश्चन में भारत में पहला भाषाई राज्य किसे बनाया गया, यानी कि भाषा के आधार पर राज्य किसे बनाया गया सबसे पहला, तो आंध्र प्रदेश को बनाया गया। अब इससे रिलेटेड भी हम बातें कर लेते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। तो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को जैसे कि पहला भाषा राज्य जो है, भाषा के आधार पर राज्य जो है आंध्र प्रदेश को बनाया गया था, ठीक। वो कब बनाया गया था, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को पहला भाषाई राज्य आंध्र प्रदेश को बनाया गया। समझ में आ गया। चलते हैं आगे। आगे क्या है, आगे हमारा सेवन नंबर में है। सेवन नंबर में है संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी। संविधान सभा की पहली बैठक जो है दिसंबर 1946 को, 9 दिसंबर 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। अब इससे रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट हैं जो कि आपको इसमें क्लियर होंगे। देखिए कितने कितने इंपॉर्टेंट आपके लिए पॉइंट है। सबसे पहला कि नवंबर 1946 में देश में संविधान सभा का निर्माण हुआ। नवंबर 1946 में देश में संविधान सभा का निर्माण हुआ था। कब? नवंबर 1946 में। उसके बाद है 9 दिसंबर को, 9 दिसंबर को, 9 दिसंबर 1946 को, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई, जिसके अस्थायी सदस्य यानी कि परमानेंट नहीं थे, अस्थायी थे। अस्थायी सदस्य कौन बने? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो हैं अस्थायी सदस्य बने संविधान सभा के पहली बैठक में। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई, जिसके अस्थायी सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। यहाँ 9 दिसंबर 1946 होगा।
आगे है फिर जो है दूसरी बैठक हुई, संविधान सभा की दूसरी बैठक कब हुई? 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई, ठीक, जिसके अस्थायी सदस्य यानी परमानेंट सदस्य जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बनाए गए। इससे पहले जो है 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी, जिसमें जो है अस्थायी सदस्य के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था संविधान सभा का सदस्य, जिसके अस्थायी सदस्य बनाए गए थे सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी। फिर 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई, जिसके सदस्य जो है अस्थायी सदस्य, ये देखना है अस्थायी और अस्थायी आपको देखना है कि अस्थायी सदस्य कौन थे। संविधान सभा के पहली बैठक में उन्नीस नौ दिसंबर 1946 को डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। फिर उसके बाद 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई, जिसके अस्थायी सदस्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो आपको समझ में आ गया, हम लोग तीन चार पॉइंट क्लियर कर लिए। सबसे पहला क्लियर किए कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, 9 दिसंबर 1946 को। अब संविधान सभा की पहली बैठक हुई तो इसके अस्थायी अस्थायी सदस्य जो है डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। और नवंबर 1946 में संविधान सभा का निर्माण हुआ। फिर संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई 11 दिसंबर 1946 को, जिसके अस्थायी सदस्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तीन चार पॉइंट आप लोग को क्लियर कर दिए। आगे क्या है, एट नंबर में, एट नंबर एट नंबर में है ध्वनि का वेग किसमें सर्वाधिक होता है। ध्वनि का वेग किसमें सबसे अधिक होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ठोस में। ध्वनि का बात कर रहे हैं हम, कुछ और का नहीं बात कर रहे हैं, ध्वनि का यानी कि साउंड। साउंड का जो वेग है वो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो है वो किसमें होता है, ठोस में होता है। अब इससे रिलेटेड एक और पॉइंट है कि ध्वनि का वेग जो है कम किसमें होता है, तो सर्वाधिक जो है वो ठोस में होता है और कम जो है ध्वनि का वेग गैस में, सबसे कम गैस में ध्वनि का वेग होता है और सबसे ज़्यादा जो है ठोस में होता है। तो आप लोग को दोनों पॉइंट क्लियर हो गया। कोई दिक्कत कोई दिक्कत हो तो आप लोग हमसे बोल सकते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन में, नाइन नंबर क्वेश्चन, इसमें बहुत सारा पॉइंट आप लोगों को क्लियर करेंगे, देखिएगा आप। नाइन नंबर में है चंद्रगुप्त मौर्य ने किसे पराजित कर मौर्य वंश की स्थापना की। चंद्रगुप्त मौर्य ने किसे पराजित कर मौर्य वंश की स्थापना की, तो इसका उत्तर हो जाएगा घनानंद। घनानंद को जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित करके मौर्य वंश की स्थापना की थी। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के जो गुरु थे, गुरु चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे वो कौन थे, चाणक्य थे। कौन थे, चाणक्य जो है चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे। आगे क्या है, आगे है कि ये देखिए, ये सब पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लिए कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है किसको मारकर पराजित करके जो है मौर्य वंश की स्थापना की घनानंद को। उनके गुरु कौन थे? चाणक्य थे। अब चाणक्य की सहायता से, चाणक्य अगर नहीं रहते, अगर चाणक्य नहीं रहते तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है घनानंद को हराकर मौर्य वंश की स्थापना नहीं कर पाते। इनका मुख्य योगदान था चाणक्य, चाणक्य का जो है, चाणक्य का मुख्य योगदान था, मतलब इन्होंने ही बोला था, इन्होंने ही सहायता की थी चंद्रगुप्त मौर्य को घनानंद को पराजित करने में, तभी मौर्य वंश की स्थापना हुई। घनानंद के बारे में कुछ बातें पढ़ लेते हैं। घनानंद जो है वो नंद वंश का अंतिम शासक था। घनानंद जो है वो नंद वंश का अंतिम शासक था। नंद वंश का कौन था? अंतिम शासक घनानंद था। नंद वंश की संस्थापक कौन थे? महापद्मानंद। महापद्मानंद जो है नंद वंश के संस्थापक थे। और जो घनानंद है वो महापद्मानंद का ही पुत्र था। महापद्मानंद के आठ पुत्र थे, आठ पुत्र थे जिनमें से ये जो है, ये पुत्र जो है अंतिम शासक बना नंदवंश का। और इनको जो है घनानंद को, घनानंद को किसने मार दिया? चंद्रगुप्त मौर्य ने। किसकी सहायता से? चंद्रगुप्त चाणक्य की सहायता है। चाणक्य कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य का जो है गुरु थे। आप लोग को इतनी बातें, इतनी सारी बातें समझ में आ गई। और एक और बात, घनानंद के शासनकाल में ही सिकंदर जो है भारत पर आक्रमण किया था 326 ईसा पूर्व में। ठीक, सिकंदर इसी के शासनकाल में आया था, घनानंद के शासनकाल में ही आया था, जिसको जो है भगा दिया गया था, नहीं रहने दिया था सिकंदर, सिकंदर को घनानंद। तो इन सभी बातें आपको समझ में आ गई। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप लोग को बात बताएं, आप लोग ध्यान से वीडियो को जो है देखती है, देखते रहिएगा और क्लास को जितना हो सके शेयर कीजिए। अगर आपको अच्छा लगे ये क्लास तो डेली हम इसी तरह का जो है क्लास आप लोग के लिए लाएंगे। लास्ट नंबर आज का क्वेश्चन है, क्योंकि आज हम लोग टेन क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि सब का हम लोग डिटेल डिटेल में पढ़ें। देखिए आप लोग को बात बता दें, ज़्यादा क्वेश्चन करने से कुछ नहीं, जैसे कि पचास सौ हम डेली करा देंगे, वो लाइन बाय लाइन इसका ये आंसर है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, जैसे करा रहे थे वो हमको अच्छा नहीं लगा। हम सोचे कि स्टूडेंट के साथ कुछ अलग किया जाए, उनको समझाया जाए कि किसी भी क्वेश्चन का उसे डिटेल डिटेल में बताया जाए, क्योंकि एक क्वेश्चन से दो तीन क्वेश्चन मतलब डेवलप हो रहा है, तो उन सभी के बारे में आप लोग को बताया जाए। ठीक, तो इसीलिए ऐसा क्लास लाए। अगर आपको पसंद आए तो कमेंट करके बताइए कि हाँ ऐसा ही क्लास हम लोग डेली करेंगे। अगर नहीं पसंद आए तो आप लोग को जैसे हम लोग कर रहे थे पहले वैसा ही करेंगे। टेन नंबर क्वेश्चन में पढ़ते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन में है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो इसका उत्तर है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। अब इन्हीं के बारे में बहुत सारी बातें अभी पढ़ेंगे। देखिए आगे देखिए, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। गौतम बुद्ध को, गौतम बुद्ध को बौद्ध धर्म का संस्थापक कहा जाता है। गौतम बुद्ध को बौद्ध धर्म का संस्थापक कहा जाता है। आगे क्या है, इन्होंने, इन्होंने क्या किया था? सारनाथ में, सारनाथ में पहला उपदेश दिया था। इन्होंने सारनाथ में क्या किया था? पहला उपदेश दिया था। गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। कब? सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। आगे क्या है, इनकी मृत्यु जो है, इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में हुई थी। कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई थी। किनकी? गौतम बुद्ध के। गौतम बुद्ध की जो है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई थी। और इस मृत्यु को मतलब हुई थी तो इसको महापरिनिर्वाण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? महापरिनिर्वाण बोलते हैं इनको। महापरिनिर्वाण, जैसे कि मृत्यु हुआ तो इनको महापरिनिर्वाण बोलते हैं। और इन्होंने सारनाथ में जो उपदेश दिया था तो इसको महाधर्म चक्र परिवर्तन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? महाधर्म चक्र परिवर्तन। इन सभी बहुत डिटेल है गौतम बुद्ध के बारे में, जैन धर्म के बारे में, इन सभी इतना सारा डिटेल बहुत सारी बातें हैं। अगर आप लोग बोलिए तो हम टॉपिक बाय भी हम बता देंगे कि क्लास आप लोग के लिए ला देंगे। तो आप लोग का समझ में आ गया। इनकी मृत्यु कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई थी। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। गौतम बुद्ध को, गौतम बुद्ध को बौद्ध धर्म के संस्थापक कहते हैं, कहा जाता है। और इन्होंने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। तो यही था हमारा आज का पूरा एक क्वेश्चन का पूरा डिटेलेड तरीके से हम लोग आपके लिए ये क्लास में आपको बताएं। तो आप लोग हमें बताइएगा कि ये क्लास आप लोग को कैसा लगा। हम लोग आपके लिए डेली ऐसा ही क्लास लाए या फिर जैसे हम लोग पहले कर रहे थे उसी तरह के लाए, क्योंकि इस क्लास में हम आप एक क्वेश्चन का है तो एक से रिलेटेड दो तीन पॉइंट जो क्वेश्चन उससे डेवलप हो रहे थे उस क्वेश्चन से एक टॉपिक से उससे रिलेटेड हम आप लोग को बताएं। ठीक, जो हमको लगे कि इम्पोर्टेंट लगा वो हम आपको जो है बता दिए। तो आप लोग जो है कमेंट करके बताइए कि आपको ये क्लास कैसा लगा। मतलब कल जो कराए थे और अगले इससे पिछले जितने भी क्लास कराए थे उससे ये क्लास अच्छा लगा या नहीं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और इस क्लास का आपको पीडीएफ जो है आपको Telegram Group में जो है आठ आठ बजे तक हम डेली प्रोवाइड करा देते हैं। तो थोड़ा लेट भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप लोग को डेली प्रोवाइड करा देते हैं। और किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमें टेलीग्राम में पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को आप लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और और कुछ नहीं, बस इतना ही बोलना था आप लोग से। और किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमें टेलीग्राम में पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट क्लास में। और इस क्लास के बारे में आप लोग हमें क्लास में जय वंदे मातरम।